जय हिंद स्टूडेंट्स, और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ communication cycle and importance of feedback. यानी Communication Cycle क्या होता है। आपने वाटर साइकिल पढ़ा होगा, फूड साइकिल पढ़ा होगा, अब हम आपको बताने जा रहे हैं Communication Cycle. ये साइकिल चढ़ने वाला नहीं है, बस ये समझने वाला है, तो इसलिए इस पे चढ़ने की इच्छा ना रखें। ऐसे भी आजकल साइकिल भी ऐसे आने लगे हैं जैसे कोई भी कंफ्यूज कर जाएगा कि भाई ये साइकिल है या फिर बोलेरो, इतना मोटा मोटा चक्का आता है कि दिमाग भी मोटा हो जाता है। चलिए छोड़िए, आगे बढ़ते हैं। Provide descriptive and specific feedback. देखिए Feedback का बहुत महत्व होता है कम्युनिकेशन में। Feedback का मतलब जैसे हम ही पढ़ा रहे हैं आपको, हम पढ़ा रहे हैं तो पढ़ा रहे हैं तो Feedback मिलना ज़रूरी होता है कि जैसे आप लोग Feedback देते हैं कि हाँ सर ये उतना अच्छा नहीं लग रहा है, तो कोई बोलता है सर ये बेहतर लग रहा है, ये तरीका अच्छा है। तो क्या होता है ना, इससे मोटिवेशन मिलता है, मतलब वो क्या बोलता है उसको, थोड़ा बढ़ावा है ना, वो मिलता है, उत्साहवर्धन होता है कि हाँ भाई ऐसा हमको करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा Feedback पॉजिटिव आ रहा है, मैं अगर मैं कर रहा हूँ तो फिर मैं इसको करते रहूँ, और अगर ज़्यादा जो है Feedback निगेटिव आने लगे तो मैं इसको छोड़ दूँ। ठीक है, तो ये डिसीज़न लेने में कोई भी वर्क के लिए अच्छा होता है। Feedback किसी के लिए भी ज़रूरी है। देखते होंगे कि आप लोग कस्टमर केयर वगैरह को फ़ोन करते हैं तो वो भी आपको Feedback लेता है और Feedback पूछता है कि भाई मैं हमारे सर्विसेज कैसे लग रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर आप कोई ऐप यूज़ कर रहे हैं, ऐप मोबाइल का ऐप यूज़ करते हैं तो देखते हैं ना, आपसे स्टार में Feedback मांगता है कि आपको ये ऐप कितना पसंद आया, पाँच स्टार में आप रेटिंग कीजिए जी, वन से लेके फाइव स्टार में, तो आप लोग रेटिंग करते हैं। तो Feedback किसी भी किसी भी काम को बेहतर करने के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। अब यूट्यूब ही आप लोग वॉच करते हैं, यूट्यूब में लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, तो लाइक कमेंट का पैसा यूट्यूबर को नहीं मिलता है। ठीक है, लाइक कमेंट जो आप लोग करते हैं उसका पैसा यूट्यूबर को नहीं मिलता है, बशर्ते बस क्या होता है ना कि यूट्यूब जो यूट्यूबर है उसको थोड़ा प्रोत्साहन मिलता है कि नहीं, मतलब हिम्मत मिलता है कि लोग वीडियो को पसंद कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, अच्छा लग रहा है। ठीक है, तो ये उन लोग के लिए जो है प्रोत्साहन के लिए ही होता है। उन लोग को जो आमदनी होती है यूट्यूबर्स को, वो आमदनी होती है कि उस पर एडवर्टाइज कितना चला। ठीक है, तो ये सब बाद की बात है, वो कभी बताएंगे, क्लास वगैरह में बताएंगे यहाँ, लेकिन मैं Feedback का वैल्यू आपको समझा रहा था इसके माध्यम से। तो Feedback जरूरी होता है। आगे देखते हैं Communication Cycle के बारे में जानते हैं और उसके बाद हम लोग Feedback का इंपॉर्टेंस देखेंगे। ठीक है, साथ ही साथ, ठीक है, तो चलिए यहाँ पे देखिए Communication Cycle comprised of the following eight components, यानी Communication Cycle में टोटल एट कंपोनेंट्स होते हैं। याद रख लेंगे कितने कंपोनेंट्स होते हैं, एट कंपोनेंट्स होते हैं। ठीक है, तो एक एक करके हम सबको देखते हैं। पहला है सेंडर। सेंडर मतलब सोर्स, यानी जहां से कोई इंफॉर्मेशन निकल के आया।
है ना। Also known as source, he or she is the person who wants to send the information, यानी कोई इंफॉर्मेशन सेंड करना चाहता है, जैसे मैं अभी मैं अभी सेंडर हूँ क्योंकि आपको इंफॉर्मेशन सेंड कर रहा हूँ। कोई जो बोल रहा है, कोई लिख के दे रहा है, तो वो सेंडर कहलाता है, और वही सोर्स हुआ, सोर्स यानी जहाँ से डाटा आया, ठीक है। उसके बाद बारी आती है आइडिया की। The information और ideas the source sender wants to share with the receiver, यानी हम क्या शेयर करना चाहते हैं, क्या शेयर करना चाहते हैं, इसको टारगेट भी कहा जाता है, यानी मेरे टारगेट क्या है इंफॉर्मेशन का, हम जो आपको बता रहे हैं। तो देखिए आइडिया क्या हो गया, Communication cycle, हम आपको यही बता रहे हैं ना, यही बताना चाह रहे हैं। तो ये हो गया आपका क्या, आइडिया, दो हो गया। तीसरा देखिए message, this is the actual piece of information that is intended to be sent from the source और सेंडर टू the target और रिसीवर, ठीक है। एक मिनट, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, source sender to the target receiver, यानी मैं जो अभी आपको डिटेल्स दे रहा हूँ उसके बारे में जो पूरी जानकारी दे रहा हूँ, ये कहलाया मैसेज। यानी मैं आपको जो वास्तव में जो इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, वो जो मैंने आपको आइडिया बताया वो तो टाइटल था, यानी हम आपको बताना क्या चाह, चाह रहे हैं ब्रीफ में, ठीक है, यानी जो मोटिव था उसका, टारगेट था, क्या हम चाह रहे हैं बताना आपको वो, और मैसेज यानी हम जो बताना चाह रहे हैं उसका पूरा डिटेल्स, ठीक है। अब देखिए है इनकोडिंग। इनकोडिंग क्या होता है, इनकोड, इनकोडिंग मतलब कोड करना, कोडिंग करना, ठीक है। कोडिंग करने के प्रोसेस को ही इनकोडिंग कहा जाता है। Here the source और सेंडर यानी मैं सेलेक्ट्स ए कॉमन लैंग्वेज, कोई एक भाषा चुनता हूँ, फॉर एग्जांपल इंग्लिश या हिंदी, ठीक है, that can be understood by the target, जो कि तुम लोग समझ सको, तुम लोग क्या हो, टारगेट हो या रिसीवर हो। And encodes convert into mutually understandable language the information, यानी हम जो बोल रहे हैं आपका माइंड उसको समझ रहा है, ठीक है। माइंड कैसे समझेगा, अब जैसे मान लो कि कुछ इंग्लिश में ही हम बता रहे हैं आपको, क्योंकि इंग्लिश हमारी मातृभाषा है नहीं, है ना, हमारी मातृभाषा तो हिंदी है, तो वैसी स्थिति में क्या होता है कि हम जो आपको बात बता रहे हैं या इंग्लिश में जो बोल रहे हैं या आप लोग पढ़ता, पढ़ते ही हैं कुछ, तो आपका माइंड ऑटोमेटिकली उसको आप, आपके लोकल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो ये जो कन्वर्ट करने का जो प्रोसेस होता है लैंग्वेज को आपके माइंड के द्वारा, यही इनकोडिंग कहलाता है, ताकि आप मैसेज को समझ सके, ठीक है। तो यहाँ पे चार हो गया, बाकी का बचा चार वो भी देखिए, Communication चैनल। अभी ये Communication चैनल क्या है भाई, अभी तो नेशनल चैनल और डीडी भारती चैनल फेमस है, ये Communication चैनल कहाँ से आ गया, देखते हैं। और ऐसे भी आजकल अनुराग का भी योर अनुराग चैनल फेमस है, यूट्यूब का। आगे देखिए Communication channel, the source और sender selects an appropriate medium और channel. The source sender selects an appropriate medium और चैनल, यानी जो भी सेंडर है वो किसी माध्यम का यूज करता है, ठीक है। जैसे फेस टू फेस डायलॉग बोलना, हम तो फेस टू फेस अभी मान लो कि बोल रहे हैं, letters, faxes, telephone calls, electronic mails and so on to transfer information to the target. अभी बाबू मेरा इंफॉर्मेशन क्या आप लोग बताइए, अभी जो इंफॉर्मेशन का जो मेरा मीडियम है वो है वीडियो, एम आई राइट? हाँ चलिए ठीक है, आयुष बोला है राइट है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, अभी जो इंफॉर्मेशन का जो सेंड करने का, इंफॉर्मेशन का जो सेंड करने का जो मेरा माध्यम है वो है वीडियो, और इसी के माध्यम से हम आपको सेंड कर रहे हैं। यानी जिस माध्यम से आप इंफॉर्मेशन को सेंडर से रिसीवर को भेजते हैं, ट्रांसफर करते हैं, वो जो मीडियम है Communication चैनल कहलाता है। अगर हम किसी को आपको लिख के दें, रिटर्न में दें, तो जो लिखने, जो मैंने लिख के दिया पेज पर, वो कहलाया Communication चैनल, ठीक है। आमने सामने बोल रहे हैं फेस टू फेस, तो ये हो गया Communication चैनल, यानी तरीका, इंफॉर्मेशन को शेयर करने का तरीका जो है वो Communication चैनल कहलाता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, दूसरा है रिसीवर, टारगेट, तुम लोग, the receiver और the target to whom the information is intended to be sent, यानी जिसके पास ये वीडियो जा रहा है, जो स्टूडेंट्स वो वीडियो देख रहा है वो रिसीवर कहलाया, टारगेट कहलाया, बाद बाकी बेवकूफ़ कहलाया, क्योंकि वीडियो नहीं देखना गलत बात है, ठीक है। हम पढ़ा रहे हैं ना, इतना मेहनत कर रहे हैं तो बेवकूफ़, बेवकूफ़ नहीं हुआ वो। आ, आगे देखो, क्यों? क्योंकि भाई वो नॉलेज छोड़ रहा है, और ज्ञान जहाँ से मिले लेते रहना चाहिए, चाहे करोड़ों रुपए लगा के हो चाहे फ्री में मिले, ज्ञान लेते रहना चाहिए, उसका बहुत वैल्यू होता है। आगे देखिए डिकोडिंग, अरे भाई ये क्या हुआ, पहले इनकोडिंग फिर डिकोडिंग, इनकोडिंग, इनकोडिंग यानी कोडिंग करना, कोडिंग करना यानी हमने वहां पे उस समय जो आपको इन्फॉर्मेशन दिया था वो कोडिंग करके दिया था ताकि आप उसको समझ सके। हिंदी में बोल रहे हैं, उसके अगर, अगर हम अपने लैंग्वेज को हा शफा, चा पा चो पा चा, चा खा छो, से पा जो हम छो, ऐसे इस लैंग्वेज से सबको नफरत हो गया होगा अभी। तो क्या आप लोग समझ में आया मैंने क्या बोला? नहीं समझ में आया होगा, ऐसे भी हम खुद नहीं समझे, तुमको, तुमको कैसे समझाए। तो ये हो गया इनकोडिंग, ठीक है, कि जो हम लैंग्वेज आपके लिए अंडरस्टैंडेबल बनाए तो वो हो गया क्या, इनकोडिंग। अब डिकोडिंग को समझिए। Decoding, here the target receiver interprets the information that was encoded and sent by the source और सेंडर, यानी मैं जो आपको समझा रहा हूं आपका दिमाग उसको क्या करेगा, कन्वर्ट कर लेगा, ठीक है। आपका दिमाग क्या करेगा, इसको कन्वर्ट करेगा, समझने लायक आपका दिमाग बनाएगा, और तो ये कहलाता है डिकोडिंग। अब जैसे, अब जैसे मान लो, चलो बोल रहे हैं आप डायरेक्ट समझ रहे हैं, इनकोडिंग मान लो नहीं किए, हिंदी में बोले इनकोडिंग नहीं किए, ठीक है, और कैसे नहीं किए, अगर मान लो कि हिंदी हिंदी नहीं आता तो फिर प्रॉब्लम हो जाता है। अब जैसे कोई पिक्चर ही दिखाए, ठीक है, पिक्चर ही दिखाए, बच्चे के लिए पिक्चर बुक आता है ना, पार्ट्स ऑफ बॉडी वगैरह का आ गया, तो उसमें जो है वो दांत का फोटो दिखा दिया जाता है, तो एक बार में समझ जाते हो कि दांत दिखा रहा है, आदमी नहीं फोटो में, ठीक है। तो वो क्या करता है, आपका माइंड उसको डिकोड कर लेता है, ठीक है, डिकोडिंग करता है, डिकोड कर लेता है कि हाँ कोड को डिकोड किया, समझने लायक बनाया, यानी आपका माइंड उसको समझने लायक जब बनाता है उस प्रोसेस को डिकोडिंग कहते हैं। I think clear हो गया होगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं दूसरा चीज नहीं topic, feedback, the target receiver's response. देख लीजिए ये बहुत ही समझने का चीज है, सबको तो नोट करना ही पड़ेगा। Feedback को समझिए, यहाँ पे एकदम क्लियरली दिया हुआ है, the target और रिसीव, सॉरी द टारगेट और रिसीवर्स रिस्पॉन्स, यानी आप लोगों का रिस्पॉन्स और non response to the source और सेंडर्स इंफॉर्मेशन, यानी आप लोग जो रिएक्ट करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा खराब लगा, ये नहीं समझे वो नहीं समझे, जो बोलते हैं ये कहलाया आपका Feedback. क्लास में ही पढ़ाते हैं तो कोई टॉपिक जो है आप लोगों को समझ में नहीं आता है, कहते हैं ना सर ये चीज़ नहीं समझे सर फिर से समझा दीजिए, ठीक है, बस बोलते हो तो वो आपका Feedback हो गया। यानी हमने जो इन्फॉर्मेशन दिया आपने उसको समझा नहीं समझा, उसके बारे में क्या राय है, अच्छा लगा नहीं लगा, बुरा लगा, सर, सर पटक के मर जाओ, ठीक है, बुरा लगा क्या हुआ, तो जो भी आप लोग उधर से हमको रिस्पॉन्स देते हैं, जो भी रिप्लाई देते हैं, यही Feedback कहलाता है, ठीक है। तो I think आपको आठों टॉपिक क्लियर हो गया होगा, किसी में कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। अगर किसी में कोई कंफ्यूजन हो गया हो तो बेहतरीन ढंग से इसको मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, आप वीडियो को दोबारा भी देख सकते हैं, क्योंकि डाटा बस एक ही बार का लगता है आपको, दोबारा का नहीं लगता है, ठीक है। इतने भी कंजूस मत बनो, दोबारा इसको देख सकते हो, ठीक है। अब चलिए हम लोग साइकिल को समझते हैं, कौन सा साइकिल है, तो भाई eight components of a communication cycle, आठों कंपोनेंट्स को समझो, समझे? शुरू करें, चलिए देखते हैं, ऊपर से शुरू करते हैं, ठीक है। Developing idea by the sender, सबसे पहला देखो क्या हुआ कि तुम्हारे माइंड में आइडिया डेवलप हुआ, ठीक है, क्या कि हाँ हमको अभी ये चीज बोलना है, किस चीज के बारे में बोलना है, तो भाई Communication Cycle के बारे में बोलना है। मेरे माइंड में ये बात सेट हो गया कि हमको बोलना है, मैंने आइडिया लगा लिया, ठीक है, इन्फॉर्मेशन क्रिएट कर लिया माइंड में। अब क्या किया उसको, मेरे माइंड में मान लो कि आ गया है हिंदी में और हम तुमको उसको इंग्लिश में एक्सप्लेन कर रहे हैं, इंग्लिश में आ गया हिंदी में बता रहे हैं, तो मैं उसको इनकोड कर रहा हूँ, मेरा माइंड इसको इनकोड कर रहा है, और इनकोड करने के बाद मैं उसको बोलना शुरू कर चुका हूँ, ठीक है। हाँ देखो इस बारे में मैं बताने जा रहा हूँ, इसके बारे में अब सुनो, सारा कुछ सुन लिए इतना देर से, तो वो हो गया मैसेज, जो इन्फॉर्मेशन आपको दिया गया हो गया मैसेज, ठीक है। अब क्या है कि भाई कैसे बोले, ये जो हमको मैसेज है, मैसेज का मैंने चुनाव तो कर लिया, लेकिन मैसेज दे कैसे, ठीक है। तो भाई अगर हम डायरेक्ट वीडियो बना के भेजेंगे तो पता चलेगा कि तुम्हारा डेढ़ जीबी डाटा ऐसे ही खत्म हो गया, बाकी का सब्जेक्ट कौन पढ़ेगा, दिक्कत होगा ना। इसीलिए भाई तो ये तरीका है कि भाई पेज का इंफॉर्मेशन ही आपको पेज का वीडियो दे, अपना जो है ए, क्या बोलते हैं इसको, मनुष्य चेहरे का वीडियो ना बना के दे, ठीक है। तो आगे देखते हैं, सेलेक्टिंग मीडियम, हम लोग मीडियम चूज कर लेंगे कि चलो भाई वीडियो के माध्यम से दे रहे हैं आपको। उसके बाद ट्रांसमिशन ऑफ मैसेज, यानी अब हम आपको व्हाट्सएप पर इसको भेज देंगे, यानी आपको ये मैसेज ट्रांसमिट कर देंगे। आप लोग को मैसेज आएगा टिंग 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 टिंग, receiving message by the receiver, WhatsApp पे नोटिफिकेशन आ गया कि अनुराग सर ने होमवर्क भेज दिया है। और पता है मुझे कि आप लोग भी बहुत ही बेसब्री से मेरे होमवर्क का इंतजार करते हैं, तो अच्छी बात है, thank you इसके लिए, ठीक है। Receiving message by the receiver, आप जो है वो रिसीव करते हैं मैसेज, आपको रिसीव होता है और उसके बाद क्या होता है फिर आप अपने माइंड को डिकोड करना, आपका जो दिमाग है उस मैसेज को पढ़ता है, सुनता है और डिकोड करना शुरू कर देता है, जैसे अभी आपका डिकोडिंग हो रहा है, ठीक है। आप लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं और आपका दिमाग उसको समझ रहा है, यानी डिकोडिंग कर रहा है। समझ गए आप? अगर पूरा समझ लिए, ठीक है, तो अगर सारा टॉपिक समझ में आया तो फिर Feedback क्या निकलता है, वाह सब समझ के मजा आ गया यार, ठीक है। अगर समझ गए तो, अगर नहीं समझे तो ओह Feedback वाला सिस्टम समझ में नहीं आया क्या है। तो जो जो आप बोल रहे हैं अभी आपका माइंड जो सोच रहा है उस पूरे इन्फॉर्मेशन को लेने के बाद वही तो Feedback है, ठीक है। यानी पूरा इन्फॉर्मेशन लेने के बाद आपने उसके बारे में क्या सोचा, उसमें क्या कमी नजर आई, क्या समझे क्या नहीं समझे, अच्छा लगा खराब लगा, यही आपका Feedback कहलाता है। और ये आप देखिए डायरेक्ट नीचे वाला एरो ग्रीन कलर का, ये आप डायरेक्ट ट्रांसफर किसको कर रहे हैं, हमको कर रहे हैं। सर क्या समझ में नहीं आया, ठीक है, सर बहुत अच्छा लगा, ठीक है। इस तरीके से जो भी आपका रिस्पॉन्स आया वो कहलाया Feedback, ठीक है। और ऐसे आप लोग रिस्पॉन्स देते ही हैं, अच्छा लगता है, रिस्पॉन्स दीजिएगा भी, जैसे आप लोग होमवर्क भेजते हैं तो उसके साथ भी दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि नेट का खर्चा उतना नहीं लगता है। तो आज यहीं रहने दें, मेरे हिसाब से रहने देना चाहिए, ठीक है, या फिर आगे बढ़े क्या ना, छोड़ो, आज हम यही रहने देते हैं और बाकी का जो है वो अगले दिन हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए आप लोग ठीक से रहिए, कुशल से रहिए और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, पॉइंट्स हैं, उसको नोट कर लें, जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक लगा उसको याद कर लें, पॉसिबल हो तो उसको आप हिंदी में भी लिख लें समझने के लिए, अगर लिखना आप चाहें तो। ऐसे आप लोग की हिंदी इंग्लिश उतनी कमज़ोर नहीं है, ठीक है। तो इसको कर लेंगे वर्क और करके अपने पास ही रखेंगे, अभी भेजना नहीं है, ठीक है। बस आपका दिन शुभ एवं मंगलमय हो। बाय।